नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश। आज के वीडियो में बहुत कॉमन प्रॉब्लम आप देखते होंगे वीडियोस में भरे हुए पड़े हुए वीडियोस हैं, लेकिन आपको बता दें हर फीमेल के अलग अलग सिम्टम्स होते हैं और उसके आधार पर या बॉडी में अलग अलग बदलाव होते हैं और उसके आधार पे उन महिलाओं में मोटापा आता है, कोलेस्ट्रॉल जमा होता है, चर्बी जमा होती है, वेट गेन हो जाता है। तो उस मोटापे को, उस वेट गेन को कम करने के लिए, वजन को कम करने के लिए, मोटापे को कम करने के लिए, बॉडी की सूजन को कम करने के लिए homeopathy में बहुत ही लाभदायक दवाएं हैं। तो आज के वीडियो हम लोग देखने वाले हैं महिलाओं के वजन को कम करने के लिए कौन सी homeopathic दवा आप ले सकते हैं, महिलाओं के मोटापे को कम करने के लिए, महिलाओं में जो स्वेलिंग है उसे कम करने के लिए आप कौन सी homeopathic दवा ले सकते हैं, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सिम्टम के आधार पर यदि आप दवा लेते हैं तो आपको भरपूर लाभ मिल सकता है। ठीक, तो पहली दवा देखते हैं हम लोग, या पहली कंडीशन मोटापा है, ठीक है, लेकिन मोटापा के साथ उनका लीवर की डिसऑर्डर है, लीवर में प्रॉब्लम है, लीवर प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, लीवर डिसफंक्शन है उनका, ठीक है, या हम बोल सकते हैं liver test, liver function test कराए थे तो लीवर में जो फंक्शन टेस्ट कराने में जो एंजाइम्स उसमें गड़बड़ी आ गई है, और साथ में उनकी जीभ हमेशा, जीभ के ऊपर एक सफ़ेद सी लेयर, वाइट कोटेड जो टंग मिलेगी आपको, सफ़ेद सी एक लेयर बन जाती है, ठीक है। तो मोटापा है, मोटापा है, ठीक है, महिला में लीवर की समस्या है, या हम बोल सकते हैं लीवर की प्रॉब्लम है, और मुंह में आपके जबान में सफ़ेद कोटेड टंग आपको मिलती है। यदि ये कोई लक्षण आपको मिलता है और इस प्रकार के लक्षण के साथ मोटापा है तो काली म्योर सिक्स के बारे में आप सोच सकते हैं, बहुत ही बहुत ही लाजवाब लाजवाब रिजल्ट देती है इस प्रकार के मोटापे में या obesity में या ऐसी प्रकार की महिलाओं में, ठीक है। आगे बात करेंगे ऐसी महिला जिसको मोटापा है लेकिन मोटापे के साथ उसको सिर में बहुत अधिक पसीना, उसको सिर में बहुत अधिक पसीना आता है, दिन भर पसीना आता है, चाहे ठंडी हो चाहे गर्मी हो चाहे कोई भी मौसम हो, सिर में पसीना आता है। अंडा खाने की उसको हमेशा क्रेविंग होती है, उसको हमेशा अंडा खाने का मन करता है और कुछ भी थोड़े से ठंडे के संपर्क में गए और उनको समस्या हो जाती है। मोटापा है, सिर में पसीना आ रहा है, अंडा खाने की हमेशा उसको इच्छा होती है और ठंडा, कोई भी ठंडे के संपर्क में, ठंडा पानी पी लिया, आइसक्रीम ले लिए, कूलर के संपर्क में, ए सी के संपर्क में आ गए, ठंडी हवा के संपर्क में आ गए और उनको सर्दी जुकाम बुखार या कुछ भी हो जाता है।
ऐसी क्लिनिकल कंडीशन मिलती है तो आप यूज़ कर सकते हैं कैल्केरिया कार्ब। कैल्केरिया कार्ब नाम की homeopathic दवा है, बहुत ही इफेक्टिव दवा है इस प्रकार की क्लिनिकल कंडीशन में। आगे बात करते हैं, मोटापा है, स्पेसिफिक मीनोपॉज, मीनोपॉज के दौरान, मीनोपॉज के दौरान, मीनोपॉज के बाद या मीनोपॉज में आपको, मीनोपॉज मतलब जब पीरियड्स बंद हो जाते हैं महिला के, किसी महिला के पीरियड बंद होते हैं उस दौरान, मतलब चार पैंतालीस से पचपन साल की उम्र के बीच में जब उनके पीरियड बंद हो जाते हैं, पीरियड बंद होने के दौरान, पीरियड बंद हो जाने के बाद यदि मोटापा आता है तो मेडिसिन है कैल्केरिया आर्स। कैल्केरिया आर्स नाम की दवा आप सोच सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, मोटापा है, मोटापे के साथ क्या है, उनको थायराइड की प्रॉब्लम है, थायराइड की कोई प्रॉब्लम है, थायराइड डिसफंक्शनिंग है। थायराइड मतलब थायराइड होता है पतला करने वाला, थायराइड होता है मोटा करने वाला, कोई सा भी थायराइड हो, पतला करने वाला हो, मोटा करने वाला हो, और मोटापा है, खासकर मोटा करने वाले के साथ मोटापा आपको मिलेगा और साथ में कॉन्स्टिपेशन आपको मिलेगा, तो आप यूज़ कर सकते हैं फ्यूकस, फ्यूकस, ठीक है, फ्यूकस we है एक्चुअली, वो फ्यूकस एफ लिख गया है वहाँ, Fucus V, Fucus V, Fucus V नाम की दवा आती है, एफ की जगह वी आपको याद रखना, फ्यूकस वी, ठीक है। आगे बात करते हैं, obesity है, मोटापा है और थायराइड प्रॉब्लम है, ठीक है, थायराइड की कोई सी प्रॉब्लम है, खासकर दुबले वाली हो, कोई सी भी, मतलब किसी प्रकार के थायराइड प्रॉब्लम हो, चाहे उसमें गॉइटर हो गया हो, कोई भी प्रॉब्लम थायराइड की हो गई हो, मोटापा और थायराइड की प्रॉब्लम है, थायराइडिनम नाम की दवा आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही लाजवाब इफेक्ट देती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, मोटापा है, कॉन्स्टिपेशन है, लेकिन कॉन्स्टिपेशन बहुत खतरनाक कॉन्स्टिपेशन है और इम्पोर्टेंट सिम्टम मिलता है, उनके पीरियड्स हमेशा लेट होते रहते हैं, मतलब उनके पीरियड्स हमेशा पैंतालीस दिन में, पचास दिन में, साठ दिन में, दो से तीन महीने में उनके पीरियड्स आते रहते हैं। रेगुलर अट्ठाईस दिन से तीस दिन की साइकिल नहीं होती है, हमेशा लेट होते रहते हैं उनके पीरियड्स, या लेट होने वाली टेंडेंसी उनमें होती है, कॉन्स्टिपेशन होता है और मोटापा होता है। ऐसी महिला जिनमें पीरियड्स लेट है और साथ में मोटापा है, ग्रेफाइटिस आप याद रखें, बहुत ही बहुत ही इफेक्टिव दवा है। नेक्स्ट बात करते हैं, मोटापा है, ठीक है, और उनको हमेशा थकान, ऐसा लगता है कि उनका शरीर में ताकत ही नहीं है, मोटापा है और उनको कंप्लीटली एब्सोल्युटली ऐसा लगता है कि फील होता है कि उनको थकान है, पूरी बॉडी में थकी हुई है, कमजोरी लगती रहती है, वीकनेस लगती है, इस प्रकार का सिम्टम मिलता है मोटापे के साथ। दिन भर आपको वीकनेस लगे, लैकडेफ नाम की दवा होती है, लैकडेफ नाम की दवा है, बहुत ही इफेक्टिव दवा है homeopathy की, जिसको आप उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, मोटापा है, ठीक है, और वो अंदर से उसको इच्छा है कि वो अपना वजन कम करे और मसल्स को, जैसे जो जो लोग जिम जाते हैं वैसी मसल्स बना ले, अपना मोटापा कम करके वेट कम करके अपनी मसल्स को स्ट्रॉन्ग कर सके, मसल्स को स्टिफ बना सके, मसल्स में मतलब वो ला सके, एकदम हार्डनेस ला सके, टू मेक मसल्स हार्ड। तो कैलोट्रोपिस नाम की दवा है। ऐसी महिला जो अपनी मसल्स को मोटापा कम करके मसल्स को स्ट्रॉन्ग करना चाहती हैं, मसल्स को स्टिफ मतलब हार्ड करना चाहती हैं, जिम में जाते हैं जो लोग वैसे करना चाहती हैं, तो कैलोट्रोपिस नाम की दवा यूज़ कर सकती हैं। एंड लास्ट हम बात करेंगे मोटापा ड्यू टू एनी कॉज, किसी भी कारण से मोटापा है, किसी भी कारण से मोटापा है, एक इंपॉर्टेंट दवा है phytolacca berry mother tincture. Phytolacca berry mother tincture उपयोग कर सकते हैं, लेकिन लंबे समय तक उपयोग करना पड़ेगा तभी रिजल्ट देता है, ठीक है। तो कोई भी आपको मोटापा है किसी भी कारण से तो फाइटोलक्का बेरी नाम की दवा यूज़ कर सकते हैं। इंपॉर्टेंटली आपको बताऊं, दवाएं तो आपको लेना है, लेकिन साथ में आपको दो इंपॉर्टेंट चीज़ और याद रखें। मैं आपको थंब रूल बता रहा हूँ, मेरेकल रिजल्ट आपको मिलेगा। दवा आप लेते रहिए और सेकंड डाइट भी इंपॉर्टेंट होती है। और डाइट इंपॉर्टेंट में आपको याद रखना है, एक तो आपको बिल्कुल मीठा जो है, मीठा खाना बिल्कुल बंद कर देना, मीठा नहीं खाना। मीठा आप खाना बंद कर देंगे तो आप समझ जाइए कि आपका जो है वेट एक महीने में तीन से चार किलो ऑटोमेटिक, खासकर शक्कर वाली जो चीज़ें बिल्कुल खाना बंद कर दें, बिल्कुल नहीं खाना है। मीठे में फ्रूट्स आप खा सकते हैं, लेकिन जो शक्कर डली होती है, जैसे कि आपने मिठाई खा रहे हैं, बहुत अधिक आइसक्रीम खा रहे हैं, चॉकलेट्स खा रहे हैं, सब में मीठा शक्कर डली हुई है, वो आपको नहीं खाना है। तो मीठा वाली चीज़ बंद कर दें। दूसरा, नमक आप नॉर्मल ले लें। और तीसरी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है, सुबह और शाम के खाने का टाइमिंग फिक्स कर लें। सुबह का खाना आप खा लें बारह से एक के बीच में, या ग्यारह से बारह से एक के बीच में, या ग्यारह से बारह के बीच में। और रात का खाना सात बजे के पहले खा लें, सात बजे के पहले खा लें या आठ बजे के पहले खा लें, सात से आठ बजे के बीच में खा लें। सुबह खाना बारह से एक कर लें और रात का खाना सात से आठ बजे के बीच में कर लें। और रात में फिर खाना खाने के बाद कुछ नहीं खाना है, आपको याद रखें। यदि आप ये मेंटेन करते हैं तो आप देखिए तीन महीने के अंदर आपको मिरेकल रिजल्ट मिलेगा, आप अपने वेट को कम कर पाएंगे। खाना आपको भरपूर खाना है, लेकिन सिर्फ टाइमिंग को मैनेज करना है। सुबह बारह से एक और शाम को सात से आठ दवाई लेनी है, मीठा बंद करना है और नमक नहीं खाना है। ये आप चार चीज़ करते हैं तो मुझे लगता है कि आपको तीन महीने में आपका बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेगा। आप आज से करके देखिए और फिर मुझे बताएं कैसे रिजल्ट नहीं मिलता, और कोई बॉडी में साइड इफेक्ट भी नहीं होगा, क्योंकि आपको मैं खाना सब बोल रहा हूँ, सिर्फ टाइमिंग बदलने बोल रहा हूँ। और मीठा खाने मीठा खाने बंद करने से कोई न्यूट्रिएंट की कमी कभी नहीं होती है, ठीक है। तो आप ये करें और मुझे फिर रिजल्ट बताएं। नमस्कार।